नमस्कार दोस्तों, A2Z Jobs में आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं itbp के एग्ज़ाम की, जो ट्रेडमैन का है। दोस्तों पहले एक अफवाह चल रही थी कि जो itbp का ट्रेडमैन का एग्ज़ाम है वो 21 फरवरी को होगा, लेकिन दोस्तों आपको सभी को ये पता लग गया कि ये न्यूज़ फेक है, क्योंकि 21 फरवरी आने वाली है, लेकिन अभी तक कोई इस तरह का एडमिट कार्ड के रिलेटेड कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। दोस्तों जो इसमें वैकेंसी थी वो थोड़ी बहुत इंक्रीज हो चुकी है, लेकिन अभी कंफर्म नहीं है कितनी हुई है। जिस तरह पहले वैकेंसी थी ये जो 2017 में अब अब हमने ऑफलाइन किए थे तब की है ये कि इतनी वैकेंसी थी। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि अब की बार कट ऑफ क्या रहेगी जो रिटन एग्जाम की है। दोस्तों इसमें सबसे ज़्यादा जो फॉर्म भरे गए हैं वो वाटर कैरियर के भरे गए हैं, क्योंकि तो कट ऑफ भी वाटर कैरियर की ही ज़्यादा रहेगी और वैकेंसी बढ़ेंगी तो ज़्यादा वैकेंसी वाटर कैरियर की बढ़ेगी, क्योंकि इसमें पहले भी 95 वैकेंसी थी। तो दोस्तों जो what all trade की बता देता हूँ मैं, अगर किसी भी कैंडिडेट के 43 प्लस मार्क्स हैं किसी भी ट्रेड से रिलेटेड हैं तो उसके मेडिकल में आने के 100% चांस हैं। उसका मेडिकल में, उसका जो मेडिकल के लिए जो एडमिट कार्ड आएगा वो 100% आएगा। लेकिन अगर किसी के 45 से या 44, 43 से कम रह जाएंगे तो उनका थोड़ा मुश्किल है। हाँ, लेकिन अगर वो एससी कैटेगरी से, एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनका भी आ सकता है, लेकिन ओबीसी और जनरल के लिए मुश्किल है कि उनका 44 या 43 से नीचे आएगा। लेकिन बात कर लेते हैं फाइनल मेरिट लिस्ट की, तो वो आपकी 45 प्लस ही लगेगी, क्योंकि आपने पीछे भी देखा होगा बच्चों के 50 में से 50 आए हुए हैं। और जो ट्रेड टेस्ट है, ट्रेड टेस्ट में भी बच्चों के बहुत नंबर बहुत ज़्यादा नंबर लगे हुए हैं। लेकिन जो वाटर कैरियर में है, लेकिन जिससे भी मैंने कंफर्म किया है उसमें इतने ट्रेड नंबर नहीं है, सबके तकरीबन सेम ही नंबर है। 20 से लेकर 25, 26, 27 के बीच में बहुत ज़्यादा बच्चों के नंबर आए हुए हैं, मतलब 20 से 27 के बीच में। और जो ज़्यादा कंपटीशन है वो इसी तरह होता है कि पॉइंट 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 से रह जाते हैं बच्चे। जिस तरह किसी के ट्रेड टेस्ट में ट्वेंटी पॉइंट फोर आए हुए हैं, किसी बच्चे के 20 है और एग्जाम में दोनों के सेम नंबर है, मतलब कि 46 46। लेकिन फाइनल में जो सिलेक्शन होगा वो पॉइंट फोर वाला होगा जिसका ट्रेड टेस्ट में ट्वेंटी पॉइंट फोर थे, क्योंकि वेटेज है वो 60% आपका रिटर्न का है, 40% उसका है। तो आप सभी अपनी तैयारी में लग जाएं, क्योंकि एग्जाम के चांस जो होने के चांस है वो मार्च के महीने में है। मार्च के महीने आपका एग्जाम होगा, अप्रैल में आपका Result आ जाएगा, जून जुलाई में आपका जो मेडिकल होगा मेडिकल होगा और अगस्त में आपका ट्रेनिंग है। तो ये itbp ने पहले शेड्यूल बना रखा है कि अगस्त में ट्रेनिंग करानी है। तो किसी भी भ्रम में ना रहें, आपका एग्जाम मार्च में हो, अप्रैल में हो, कभी हो, लेकिन आपको अपनी तैयारी रखनी है। अपनी तैयारी करो, एग्जाम कभी भी हो आपका सिलेक्शन पक्का होगा। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना। धन्यवाद।